हलो स्टुडेंट्स तोडे वी विल डू मेंटल मैथ ऑफ चैप्टर 11 11 इस मेजरमेंट आज हम मेजरमेंट का लास्ट टॉपिक कर रहे हैं मेंटल मैथ इसके अंदर जितना भी आपने भी तक work किया है उस सारी की चीज़े fill in the blanks की form में आ जाती है कि आपको कितना ये चैप्टर अच्छे से समझाया तो first है कि 4 km is equal to meter यानि इस 4 km को आपको किस में change करना है मेटर में तो मैं आपको यहाँ side में करके बता देती हूं 1 km is equal to 1000 meter होता है ना तो हम क्या करेंगे यहाँ पे 4 multiply by 1000 क्या हो जाएगा 4000 meter यानि यहाँ पे answer क्या आ जाएगा 4000 done अब आपको इसमें बताना है कि लीटर और मिली लीटर में convert करना है जैसा कि हम जानते हैं कि last की 3 तो होती हैं आपके मिली लीटर one stands 100 तक तो मिली लीटर यानि यह हो जाएगा 248 मिली मिली लीटर और जो 1000 की place पे 3 यह क्या है आपका लीटर हमने लिख दिया इस मिली लीटर को लीटर और मिली लीटर की form next आ जाते हैं यह है 500 इसको बड़ी unit में meter में change करना है यानि same यह हो जाएगा 5 meter क्योंकि last की 2 digit ही centimeter होती है और third वाली क्या हो जाती है meter तो यह 5 meter अब यह 8 kg है इसको किस में change करना है ग्रैम में बड़ी unit है छोटी में करना है तो 1 kg is equal to 1000 ग्राम होता है न तो आपको क्या change करना है 8 तो यह हो जाएगा 8,000 हम 8 की multiply 1000 से कर देंगे तो यह हो जाएगा 8,000 ग्रैम तो यानि यहां answer क्या जाएगा 8,000 अब regrouping करने के बाद यह देखो यह तो है 2 km और यह 1,400 मीटर आप इनको km और मीटर में करोगे यह तो km है यह तो यहां आए गई बड़ आप यह देखो meter में सिरफ last की 3 ही यह सिरफ meter होता है और आगे वाला क्या होता है यह चीज किलो मीटर होता है तो 2 प्लस में 1 कितना हो जाएगा 3 km और last वाला 400 किस में आजाएगा मीटर में आजाएगा सेम इसी तरीके से last की जो यह 3 है यह है सिरफ meter तो 320 ml और liter क्या होगा 3 liter यह और 2 liter यह 3 और 2 कितना हो जाएगा 5 liter next में भी ऐसे ही करेंगे next में भी हमेशा last की 3 तो क्या होगी आपकी gram 420 gram किलो ग्राम क्या है यह 5 kg यह और 1 kg यह क्या हो जाएगा 6 gram अब आपको sign लगाना है greater than less than और is equal to का अब आप यह देखें यह 300 ml और यह 1 liter 1 liter यानी 1000 ml तो आप यह बताओ 1000 बड़ा होता है यह 380 बड़ा होता है बड़ा क्या होता है 1000 यानी 1 liter बड़ा होगा लेटर की उनिट बड़ी है तो यह greater than का symbol इस साइड लग जाएगा next है 802 अब मुझे यह बताओ यह 802 बड़ा होगा यह 2 kg बड़ा होगा अगर आप इसको gram में change करते है ना तो यह हो जाएगा 2000 ग्रैम तो बड़ा क्या होगा 2000 तो हम यह वाला symbol लगा देंगे next है यह है 2000 meter और यह 2 km यह ना equal ही है आप इसको अगर meter में change करेंगे तो 2 multiply by 1000 यह क्या हो जाएगा 2000 meter यानि यह 2 km और 2000 meter सेम है तो यहाँ पर sign आजाएगा is equal to का तो आज आपका work रहेगा कि आप यह mental maths अपने book में करेंगे और अच्छे से समझेंगे Thank you